हिंदुस्तान से उमरा को जाने वाले या ले जाने वाले टूर ऑपरेटर्स के ताल्लुक से एक खुसूसी मीटिंग आज मुनक्कद हुई है। टूर ऑपरेटर्स एसोसिएशन, जिसका नाम South India Umrah tour operator association है, इन्होंने इसमें मुख्तलिफ टूर ऑपरेटर्स हैं, न सिर्फ कर्नाटक बल्कि केरला, तमिलनाडु और आसपास के भी इसमें टूर ऑपरेटर्स शामिल हैं। इनका मकसद है कि जो लोग टूर ऑपरेटर के नाम पर धोखा दे रहे हैं और कुछ लोगों को कम कीमत पर उमरा ले जाने का झांसा देकर उन्हें जो नुकसान पहुंचा रहे हैं, उसे आगाह कराना, उसे रोकना और उस पर कार्रवाई करना इनका मकसद है। लेकिन इनसे बात करने की हम लोग कोशिश करते हैं कि समझने की कोशिश करते हैं कि आखिर ये मामला क्या है और क्यों इतने लोग यहाँ जमा हुए हैं। सर, जो उमरा के लिए जा रहे हैं, बहुत सारे लोग कम कीमत में ले जा रहे हैं, क्योंकि ये मार्केट है, कंपटीशन है, तो हो सकता हो बहुत सारे लोग कम कीमत में कम मुनाफे में ले जा रहे होंगे, तो इसमें धोखा कहाँ से आया है?
सब आप देखे रहते हैं, बहुत से टूर ऑपरेटर्स है ना, कम पैकेजेस में लेकर जाके कोई भी स्टैंडर्ड नहीं हुआ। मार्केट में जो देखो पहली बार कम रेट रखते हैं, दूसरी जो ग्रुप है उसका पैसा इसमें डालते हैं, इनको खुश करते हैं। ये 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 जाके यानी कि गांव में बताए ये मुझे अच्छी सर्विस दिए करके, ऐसे एक दस ग्रुप बनाते हैं, थोड़ा एक पंद्रह बीस लाख पचास लाख का हिसाब कर कर इसके बाद में अवाम को गुमराह कर कर करोड़ों का नुकसान करते हैं। जो अवाम भी क्या करती है, कम पैसे में लेकर चले जाते हैं करके, जब ज़्यादा पासपोर्ट देना चालू कर देते हैं तो ये एजेंट सब लोग जो अवाम को गुमराह करके पैसा लेकर भाग जाएंगे। बाद में क्या कर सकते हैं आप? पुलिस
इसका इसका असर आप लोगों को होता है क्योंकि लोग फिर भरोसा नहीं करते हैं, इस तरह से चीटिंग होती है, इस तरह से धोखा होता है।
सब अभी मार्केट में यही है, जो सही काम कर लेकर है इनको कोई भरोसा नहीं करते हैं, जो गलत तरीके से जो काम करते हैं इन्हीं के ऊपर भरोसा करते हैं। वो भाग गए तो बाद में सारे मुसलमानों को बेइज्जत कर देते हैं, अल्लाह के नाम पे ये उम्रे को लेकर जाने के लिए धोखा करके भाग गया करके बोल के सारे कौम को बदनाम कर देते हैं।
बिल्कुल बिल्कुल, इस तरह के वारदातें हाल ही में बहुत हो रहे हैं। कुछ ऐसे नाम हैं जो हाल ही में जो फ्रॉड करके फरार हुए हैं लोग पैसा लेकर?
सर बहुत सारे नाम हैं और बहुत सारे स्टेटों में हुआ है ये, South India में स्पेशली। तो नाम तो सारे आवाम को पता है, मैं बोलना ज़रूरी नहीं चाहूँगा। मैं South India haj Umrah Association की जानिब से आगाह ये करना चाहता हूँ कि हज उमरा के नाम पर धोखा ना दें और जितने भी ट्रैवल एजेंट ईमानदारी से कर रहे हैं, बाकायदा उनका भी ग्रुप जा रहा है, उनके भी सर्विसेज अच्छे से अच्छे हो रहे हैं। लेकिन क्या होता है ना, वो बहुत शॉर्टली बोलना चाहूँगा कि पॉन्जी स्कीम बन जा रहा है सर।
हाँ बिल्कुल, देखिए स्कैम जिसे कह रहे हैं, कम कीमत में ले जाने का झांसा देते हैं और बड़ी तादाद में लोग जब पैसा जमा करते हैं तो फरार होते हैं। आप लोगों ने कुछ कीमत तय किया है कि इतनी कीमत में ले जाना है?
जी, अभी हमारे South India Association एसोसिएशन की तरफ से मिनिमम एक अस्सी पर पाँच हज़ार की उस वक्त वाया फ्लाइट पड़ती है, खर्च उतना आता है पैकेज, और डायरेक्ट फ्लाइट का नाइन्टी फाइव थाउजेंड यानी कि नब्बे पर पाँच हज़ार आता है। इस तरह से हमें इसके ऊपर जो अच्छी सर्विस और भी ज़्यादा हिल्टन की पैकेज वो ज़्यादा रहेगा, वो ज़्यादा ले सकते हैं, मगर कम ना करें, कम करके आवाम को धोखा ना दे और इंशाअल्लाह आवाम को भी धोखा ना दे और ख़ुद भी धोखे में ना आए, कौम की बदनामी हो।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि लोग जो है कम कीमत में ले जाने के नाम पे बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि टूर ऑपरेटर्स को खुद ही पता नहीं रहता है, जिसकी वजह से वो खसारे में आ जाते हैं और फ़रार होने पर मजबूर होते हैं। एक आम तौर पर जो है एक आप ट्रिप पे ले जाते हैं तो कितना खर्च आता होगा, फ़्लाइट की टिकट कितनी होती है और वहाँ पे लैंड कॉस्ट क्या होता है?
देखिए, फ़्लाइट फ़्लाइट के तहत जो है इसका जो कीमत जो आती है ये मुख्तलिफ है, फ़्लाइट के ऊपर डिपेंड होती है। डायरेक्ट फ़्लाइट के ऊपर एक अलग रेट आती है और महंगा आती है, महंगाई ज़्यादा है डायरेक्ट फ़्लाइट, क्योंकि बैंगलोर से जो है जहाँ कहीं भी एजेंट का जो ऑफिस है उस शहर से सीधा जिद्दा जाती है डायरेक्ट, तो इसकी जो कीमत है वो ज़्यादा है। बहरहाल जो वाया फ़्लाइट है यानी दूसरी वाया जाने का उसकी कीमत कम रहती है, तो इसलिए एसोसिएशन ने जो तय किया एटी फाइव और नाइन्टी फाइव।
आप आपको कितना पड़ता है, क्या कीमत आपको पड़ता है, कितना प्रॉफिट होता है? अगर एटी फाइव लेंगे तो कितना मुनाफा होगा?
देखिए, मुनाफे के तहत हर टूर ऑपरेटर के ऊपर डिपेंड है कि उधर खाना कैसा रहता है, उनके इंतजामात कैसे रहते हैं, होटल करीब है तो देखिए रेट तो हम लोग ऐसा डिस्कस नहीं कर सकते।
कम से कम है कितना होगा?
एक सम जो एसोसिएशन ने हमारी जो आमदनी जोड़ के जो है पब्लिक को अस्सी पंच कहा है, कोई भी ऐसा नहीं बोलता कि मेरा प्रॉफिट इतना है, कोई भी है, क्योंकि साथ में एजेंट को भी जाना है, ग्रुप लीडर का भी खर्चा, बेड, वीज़ा, टिकट का ऐसा होता है। और दूसरी बात, जैसे आपने कहा कि ये जो सेवेंटी फाइव एटी फाइव सिर्फ हम लोग को ही नहीं, हाजियों को भी बाद में ऐसे हालात गुजरे हैं अभी हाल ही में कि जो भी हम लोग जो एसोसिएशन में अक्सर लोग नाइन्टी फाइव एटी फाइव का पैकेज करते हैं, वाया फ्लाइट 85 और डायरेक्ट फ्लाइट 95। ऐसे हालात गुजरे हैं कि जो थ्री मंथ्स पहले 75 और थ्री मंथ्स पहले जो सत्तर हज़ार साठ साठ हज़ार, इन लोगों ने क्या किया है, ऐसे ही डेट पे डेट, जैसा तारीख पे तारीख वैसे डेट पे डेट देके जा रहे हैं, अवाम को गुमराह हो रहे हैं और बाद में ये अवाम हमारे पास ही आते हैं। ऐसे भी हालात गुजरे हुए हैं।
बिल्कुल, आ, इस वक्त क्योंकि आप लोग हैं, आप कुछ लोग हैं, लेकिन और भी बहुत सारे लोग हैं टूर ऑपरेटर्स, क्या उन लोगों को भी जोड़ने की कोशिश की आप लोगों ने? ऑलरेडी ऑलरेडी दो तीन मेरे ख्याल से एसोसिएशन भी है बेंगलोर में।
नहीं, अल्हम्दुलिल्लाह ये ओपन मीटिंग थी हमारी, आ, पेपर में भी, सालार पेपर में भी ऐड दिए थे इस मीटिंग का, तो सबको जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं, हर टूर ऑपरेटर को इसके अंदर एसोसिएशन के अंदर जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं। इंशाअल्लाह बहुत जल्द आ, पांचों स्टेट में, आ, जैसे कर्नाटका, केरला, आंध्रा, तेलंगाना, ये पांचों स्टेट, तमिलनाडु तमिलनाडु तो ये पांचों स्टेट में भी इंशाअल्लाह एजेंट्स लोग आ रहे हैं, जुड़ रहे हैं। स्टार्टअप हुई है अल्हम्दुलिल्लाह हमारी, एक दो महीने का ये एसोसिएशन एक बच्चा है, ऐसे धीरे धीरे बढ़ेंगे और धीरे जैसे जैसे हमारा काम चलेगा वैसे वैसे एजेंट्स भी हमारे साथ जुड़ेंगे।
अच्छा, कुछ लोग ऑलरेडी कम में ले जा रहे हैं, अगर वो आपकी बात नहीं मानेंगे तो आप क्या करेंगे?
नहीं, ये बहुत से कम में लेकर जा रहे हैं, वही मैं बताया ना, दस ग्रुप लेकर जाते हैं, बाद में आप ही देखो ये पता नहीं चले जाते हैं। अभी मैसूर में हुआ, हुबली में हुआ, आंध्रा कड़पा में हुआ और कई जगह पे ये चल लेकर है। हमारी जो निगाह में बहुत से आदमी बोल रहे हैं हमारा पैसा लेकर बार बार सता लेकर ही, ये तीन महीने पहले पैसा लेकर ये ले ले जाकर बिटकॉइन में रियल एस्टेट बिजनेस करने की कोशिश कर लेकर ही, इसमें जो नुकसान हो गया तो आवाम को भी नुकसान कर देते हैं। ये ऐसे बहुत से स्कैम्स चल लेकर ही। इसीलिए
अच्छा, आपके एसोसिएशन का नाम क्या है और आप आप क्या हैं उसके?
South India Haj and Umrah Association, मैं इसका प्रेसिडेंट हूँ, शेख फयाज।
देखिए, शेख फयाज़ और उनके जो साथी ऑपरेटर्स हैं, तमाम लोगों ने एक प्लेटफॉर्म पर जमा होकर ये पैगाम दिया है कि जो लोग कम कीमत में ले जा रहे हैं उस पर ज़रूर गौर करें, कम कीमत के लालच में कहीं फंसे नहीं। इस ताल्लुक से उन्होंने पूरे जितने भी टूर ऑपरेटर्स हैं उन्हें उनसे भी अपील की है और आवाम से भी अपील की है कि छानबीन करके ही इस सफ़र में रवाना हो, क्योंकि बहुत सारे धोखे आजकल हो रहे हैं। कैमरा पर्सन समीर के साथ शाहिद काजी, बेंगलुरु।